नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। Electrician theory के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का वीडियो लेकर के हम एक बार फिर उपस्थित हैं। साथियों, हमारी आज की इस वीडियो में भी 25 क्वेश्चन रहेंगे इलेक्ट्रिशियन ट्रेड थ्योरी से संबंधित, और ये हमारे पेड टेस्ट सीरीज का हिस्सा होता है वीडियो। अभी तक हम 67 टेस्ट ले चुके हैं साथियों। आप भी इस तरह के टेस्ट देना चाहते हैं तो आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपने चैनल ज्वाइन नहीं किया तब भी आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि सभी क्वेश्चन को हम कारण सहित आपको समझाने वाले हैं। विस्तारपूर्वक प्रत्येक क्वेश्चन को व्याख्या करेंगे कि इसका उत्तर कैसे आया। सभी क्वेश्चन को लास्ट तक जरूर देखना और क्वेश्चन पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आगे अपने फ्रेंड्स को भी चैनल को शेयर जरूर करना। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर करना। चलिए आज के क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में है तो आप आसानी से इसको समझ पाएंगे। आज का हमारा सवाल नंबर वन है कि थ्री फेज ट्रांसफार्मर की डेल्टा स्टार कनेक्शन की स्थिति में प्राइमरी लाइन वोल्टेज के सापेक्ष सेकेंडरी लाइन वोल्टेज में कितना फेज डिफरेंस होगा। देखिए दोस्तों, मैं आपको इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं अधूरा भी मानूंगा, हालांकि ये राजस्थान टेक्निकल हेल्पर में आया था 2018 में, इसलिए सेम लैंग्वेज हमने भी आपको यहाँ पर दे दी। लेकिन मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा होता क्या है कि कनेक्शन के लिए सिचुएशन रहती है कि वो कनेक्शन बनता किस तरह का है। देखिए, स्टार स्टार संयोजन जो होते हैं वो, डेल्टा डेल्टा संयोजन जो होते हैं वो, ये जीरो डिग्री फेज डिफरेंस वाले भी होते हैं और 180 डिग्री फेज डिफरेंस वाले भी होते हैं। इसलिए डिपेंड करता है कि कनेक्शन बना कैसे था। जैसे ये दोनों आपको स्टार डेल्टा दिखाई दे रहे हैं, ये जीरो जीरो वाले थे, लेकिन इसी में मान लीजिए कि यूं अगर होता ना इस तरह से, जैसे ये स्टार है तो इसका 180 डिग्री फेज अंतर माना जाता है। इसी तरह से डेल्टा स्टार यदि है संयोजन तो इसके भी दो तरीके होते हैं दोस्तों, माइनस थर्टी डिग्री और प्लस थर्टी डिग्री। ये डिपेंड करता है कि जो डेल्टा संयोजन हमारा बना हुआ है वो कैसे बना हुआ है। स्टार में मान लीजिए कि हम तीनों वाइंडिंग के वन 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 को शॉर्ट करते हैं, तो डेल्टा बनाते समय हमने क्या किया था इस पर डिपेंड करता है। इसलिए क्या होता है कि क्वेश्चन कंप्लीट आना चाहिए था, फिर भी मैं एक बार और बताना चाहूँगा, आप सुनिए कैसे होता। यदि डेल्टा स्टार वन लिखा हुआ हो, ये कहलाता है एक बजे की स्थिति होना, ऐसे में थर्टी डिग्री लैगिंग होता। लेकिन यदि डेल्टा स्टार इलेवन, यानी ये कहलाता है ग्यारह बजे की पोजीशन, यदि ग्यारह बजे की पोजीशन वाला होता तो ये कहलाता है प्लस का थर्टी डिग्री, जिसको अपन बोलते हैं लीडिंग। जब ना दिया हुआ हो तो ये ग्यारह बजे वाली पोजीशन ही माननी होती है और लीडिंग करना होता है। क्यों करना होता है मैं बताता हूँ। देखिए, क्योंकि सेकेंडरी साइड तो स्टार को हमने वन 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 को शॉर्ट कर दिया, टू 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 को सप्लाई दे दिया। अब डेल्टा में क्या होता है कि यदि हम यू वन से वी टू को वी वन से डब्ल्यू टू को और डब्ल्यू वन से यू टू को शॉर्ट करते हैं ना, तो ये 11 बजे की पोजीशन निकल आती है और नॉर्मली ऐसा ही किया जाता है। पहली वाइंडिंग का प्रथम सिरा दूसरी वाइंडिंग के द्वितीय सिरे से जोड़ा जाता है, इसलिए ये मानते हुए 30 डिग्री लीडिंग ऑप्शन की ओर हमें जाना होगा। ठीक है, बी ऑप्शन इसका रहेगा। अगला हमारा सवाल था कि बैलेंस ऑपरेशन के लिए टीजर ट्रांसफार्मर में टर्न रेशो कितना होना चाहिए। देखिए, टीजर ट्रांसफार्मर और मेन ट्रांसफार्मर दो होते हैं और ये होता है स्कॉट कनेक्शन में। जब हमें तीन फेज सप्लाई से दो फेज या दो फेज से तीन फेज सप्लाई प्राप्त करनी हो तो हम स्कॉट कनेक्शन यानी टी टी कनेक्शन का यूज करते हैं। ऐसे में दो सिंगल फेज ट्रांसफार्मर होते हैं जिनमें एक को मेन और दूसरे को टीजर बोलते हैं। जब मेन ट्रांसफार्मर का इकाई हो तो टीजर ट्रांसफार्मर में छियासी पॉइंट छः प्रतिशत यानी zero point eight six six percent turn ratio की आवश्यकता होती है। फॉर एग्जाम्पल, मेन ट्रांसफार्मर की अगर हंड्रेड के वी रेटिंग है तो टीजर ट्रांसफार्मर की छियासी पॉइंट छः के वी ही रेटिंग होगा, राइट। और उम्मीद है सबका सही हुआ होगा। डी ऑप्शन की ओर हमें इसमें जाना होगा। अगला हमारा सवाल है, इस प्रभाव में एक जंक्शन पर ऊष्मा उत्पन्न की जाती है जबकि दूसरे पर इसको अवशोषित कर लिया जाता है, इस प्रभाव का नाम क्या है? देखिए दोस्तों, तीन इफेक्ट यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं और मैं एक बार आपको तीनों की ही व्याख्या कर देता हूँ। तीनों एक जैसे ही होते हैं, ये थॉमसन, सीबेक और पेल्टियर एक ही प्रभाव है, एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, हालांकि डिफरेंस है, काफ़ी डिफरेंस है। ये तो है पेल्टियर प्रभाव कि जंक्शन था हमारे पास, थर्मोकपल ही होता है एक तरह का, दो भिन्न धातुओं का संयोजन हमने कर रखा था, उसके एक जंक्शन पर हीट देने से उसमें उत्पन्न हुई तो दूसरे पर उसको ऑब्जर्व कर लिया, ये कहलाता है पेल्टियर प्रभाव। ये सीबेक का व्युत्क्रमानुपाती है, विलोम होता है, यानी सीबेक का इन्वर्स पेल्टियर होता है। सीबेक में क्या होता है, एक जंक्शन पर जब हीट उत्पन्न की जाती है तो तापांतर के कारण जंक्शन पर ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है, वो सीबेक था। और थॉमसन जो है ये विशिष्ट ऊष्मा का ही एक तरह का प्रभाव होता है। अभी हमें सी ऑप्शन की ओर जाना होगा। अगला जो हमारा सवाल है वो है एल्यूमिनियम के चालकों को जोड़ने के लिए सोल्डरिंग में प्रयुक्त फ्लक्स का वाणिज्यिक नाम क्या है। कमर्शियल नाम पूछा गया था एल्यूमिनियम वाले चालकों को जोड़ने के लिए। देखो दोस्तों, एल्यूमिनियम के चालकों को जोड़ने के लिए सोल्डर और फ्लक्स दोनों ही अलग रूप में काम में लिए जाते हैं, अलग कैटेगरी के होते हैं। जो सोल्डर होता है, अभी यहाँ पर फ्लक्स का पूछा था तो मैं पहले फ्लक्स के बारे में बता देता हूँ। फ्लक्स एक तो होता है आयर नंबर सेवन, ए ऑप्शन आपके सामने है। दूसरा होता है काइनाइल फ्लक्स, क्या बोलते हैं, काइनाल या काइनाइल बोल सकते हो।
ये दो तो होते हैं फ्लक्स। वहीं यदि मैं सोल्डर की बात करूं तो एक सोल्डर तो होता है एल का पी और दूसरा होता है केरेलाइट। इन दोनों को आप याद रखना, ये विशेष तौर से जब एल्यूमिनियम चालकों की सोल्डरिंग होती है तो ही काम में लिए जाते हैं। यानी टिन और लेड वाला, जस्ता तांबा वाला यहाँ पर काम नहीं चलेगा। खैर अभी हमारा ए ऑप्शन रहेगा, यदि सोल्डर होता तो बी कर देते, बाकी दो नाम अलग से भी आपको याद रखने होंगे। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि यदि औसत मान ज्ञात हो तो आरएमएस मान की गणना हम कैसे कर सकते हैं। सिंपल सवाल है। फॉर्म फैक्टर क्या होता है? आरएमएस मान और औसत मान का अनुपात होता है। जब आरएमएस मान ज्ञात करना हो तो फॉर्म फैक्टर इंटू औसत कर देंगे। साइन वेव में फॉर्म फैक्टर का मान फिक्स होता है एक पॉइंट एक एक, राइट? तो एक पॉइंट एक एक इंटू औसत मान कर देंगे, उत्तर आ जाएगा। अगला हमारा सवाल, 1800 ओम रजिस्टर को लेटर कोड में कैसे लिखा जा सकता है? दोस्तों लेटर कोड जो कोडिंग मेथड होता है उसमें प्रतिरोध को इंडिकेट करने के लिए आर या फिर आर की जगह ई भी हो सकता है, के और एम तीन शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। जहां आर का मतलब होता है प्रतिरोध ओम में, के का मतलब होता है प्रतिरोध किलो ओम में और एम का मतलब होता है रेजिस्टेंस वैल्यू मेगा ओम में। ये शब्द जहां से हटाए जाते हैं वहां पर पॉइंट लगाया जाता है और आगे यूनिट लग जाती है। जैसे अब यहाँ पर आपको ए और बी जो है ना दोनों ऑप्शन लगभग सेम थे, कर सकते हो, लेकिन कोडिंग के दौरान ए को अवॉइड किया जाता है, इसलिए सही ऑप्शन इसका बी रहेगा। वन के एट का मतलब हो गया एक पॉइंट आठ किलो ओम। एक पॉइंट आठ किलो ओम को जब आप सोल्व करेंगे तो क्या बना, 1800 ओम बना, बिल्कुल सही है। हालांकि इसका ये ए ऑप्शन भी सही है क्योंकि 1800 आर था, इसकी जगह 1800 ओम हो जाएगा, लेकिन लेटर कोडिंग के दौरान जितना हो सके, क्योंकि रजिस्टर छोटा होता है, लिखने के लिए इतना स्पेस होता नहीं है, इसलिए कोडिंग का इस्तेमाल किया जाता है। तो पूरा 1800 आर कोई नहीं लिखेगा, फिर आर क्यों लिखना, फिर यहाँ ओम का सिंबल भी लिख देते, प्रॉपर वैल्यू मिल जाती, इसलिए बी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। और डी जो है इसका क्या बनेगा, 0.18 किलो ओम बनेगा, ठीक है। तो ये 180 ओम अगर ये होता ना तो इसकी डी कोडिंग भी बिल्कुल सही हो जाती। अगला हमारा सवाल है, स्विच का उपयोग मैक्सिमम वहाँ किया जाता है जहाँ लाइन और ग्राउंड दोनों को एक साथ ब्रेक करना हो। देखिए भाई ये होता है इस तरह का स्विच, आप सब समझ गए होंगे। ये फेज है और ये न्यूट्रल है, इन दोनों को एक साथ ब्रेक करना है तो देखिए दोनों का रास्ता अलग-अलग है, लेकिन दोनों एक मैकेनिज्म से जुड़े हुए हैं, एक हैंडल से ऑपरेट होते हैं, राइट। तो इनको बोलते हैं अपन डबल पोल और सिंगल थ्रो।
पोल दो है लेकिन थ्रो एक है। थ्रो का मतलब हैंडल एक है, कॉमन हैंडल है, हम उसी हैंडल को ऑन या ऑफ कराते हैं तो इस सप्लाई ऑन और ऑफ होती है। तो DPST बोलते हैं इसको, double pole single throw. A option की ओर हमें इसमें जाना होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, दो फेज जो मोटर होती है वो किस तरह की होती है। देखिए दो फेज वाली मोटर है तो वो सेल्फ स्टार्ट होगी, क्योंकि दो फेज में 90 डिग्री से फेज डिफरेंस पाया जाता है पहले से ही, इसलिए सेल्फ स्टार्ट हो जाएगी। सिंगल फेज वाली जो होती है वो सेल्फ स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि दो फेज जो है ये पॉलीफेज की श्रेणी में आता है, सेल्फ स्टार्ट होगा। अगला सवाल है कि एक चालक के प्रतिरोध के संबंध में निम्न में से कौन सा सही है। हमें चार अलग-अलग तरह के ऑप्शन दिए गए थे, रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी, एरिया और लेंथ के बारे में, राइट। देखो चालक तार का जो प्रतिरोध होता है वो लंबाई के समानुपाती, पदार्थ की प्रतिरोधकता पर निर्भर करता है और क्रॉस सेक्शन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कर दीजिए इनको मल्टीप्लाई, क्या रिजल्ट निकल कर आएगा कि resistance into area equal to rho into L, A option सही रहेगा। अगला सवाल है, डायोड और उनके अनुप्रयोग के बारे में निम्न में से कौन सा सही है। जीनर डायोड है वोल्टेज रेगुलेटर के रूप में, वेरेक्टर डायोड है वेरिएबल कैपेसिटेंस के लिए, पीएन डायोड है रेक्टिफिकेशन के लिए, यानी बी सी ए ये हमारा ऑप्शन बनेगा सही बिल्कुल, और बी सी ए जो है ये अपना सी ऑप्शन में है, तो हमें सी ऑप्शन की ओर जाना है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी इकाई प्रदीप्ति की नहीं है। ल्यूमन प्रति वर्ग मीटर भी होती है, लक्स भी होता है, कैंडल पावर भी होती है, कैंडला नहीं है। ये प्रदीप्ति तीव्रता की है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी की इकाई होती है कैंडला। अगला सवाल है, विद्युत की विशिष्ट ऊष्मा थॉमसन का प्रभाव ही है, इसी की मैं बात कर रहा था। विशिष्ट ऊष्मा के रूप में थॉमसन प्रभाव को लिया जाता है। थॉमसन प्रभाव दो तरह का होता है, पॉजिटिव थॉमसन इफेक्ट और नेगेटिव थॉमसन इफेक्ट। अगला सवाल, निम्न में से किसे सुरक्षा युक्ति है, सॉरी, निम्न में से किस सुरक्षा युक्ति के गुण अन्य से भिन्न है। चार ऑप्शन हमें दिए गए, जिसमें फर्स्ट में लिखा हुआ है R C C B, second में लिखा हुआ है M C C B, third में लिखा हुआ है R C D and fourth में लिखा हुआ है ई एल सी बी। देखिए आर सी सी बी का पूरा नाम होता है residual current circuit breaker, R C D का होता है residual current device, E L C B का होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। इन तीनों का एक ही काम है और ये हमें लीकेज करंट से, रेजिडुअल करंट से बचाव करती है। जबकि एम सी सी का, एम सी सी बी का पूरा नाम मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर होता है और ये एक तरह से T P I C switch के साथ काम में लिया जाता है, है, उस तरह से बिहेव करता है जैसे T P I C switch करता है, ओवरलोड शॉर्ट सर्किट से प्रोटेक्ट ये करता है।
अगला हमारा सवाल है कि एक कैपेसिटर एसी मोटर के लोड का पावर फैक्टर तब सुधारता है जब वो जुड़ा हुआ हो। कैपेसिटर तीन काम करता है, ध्यान रखना। इलेक्ट्रिकल सर्किट में दो, एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में इसका काम होता है फिल्टर करना, यानी शुद्ध डीसी बनाना। इलेक्ट्रिकल सर्किट में ये पावर फैक्टर सुधारने और फेज अंतर उत्पन्न करने का काम करता है। पावर फैक्टर सुधारने के लिए इसे हमेशा लोड के समांतर में, पैरेलल में ही कनेक्ट किया जाता है। बी ऑप्शन की ओर हमें जाना है। अगला सवाल है कि निम्न में से किसे टाइम डिले रिले भी कहा जाता है। टाइम डिले रिले का मतलब हो गया कि ये रिले प्रचालित होने में भी समय लेती है और रीसेट होने में भी समय लेती है, तो ऐसा रिले थर्मल ओवरलोड रिले होता है, क्योंकि यह तापीय सिद्धांत पर आधारित होती है। द्विधात्विक इसमें पत्ती होती है, वो बायोमेट्रिक स्ट्रिप जो होती है वो गर्म होकर हटती है तो धीरे धीरे उसका उसमें प्रसार गुणांक अलग अलग होता है, तो वो उसी के अनुसार उसमें उत्पन्न होती है तो फैलता जाता है वो मेटल, उसी के अनुसार वो हटती है, उसी के अनुसार वो रीसेट होती है। यानी इस रिले को हम तुरंत रीसेट भी नहीं कर सकते, तुरंत ये ट्रिप भी नहीं होता है। अगला हमारा सवाल है कि इंडक्शन मोटर में यदि एयर गैप बढ़ा दिया जाए तो क्या होगा। देखिए एयर गैप यदि बढ़ाएंगे तो मैग्नेटाइजिंग करंट बढ़ेगा, मैग्नेटाइजिंग करंट यदि बढ़ेगा तो पावर फैक्टर घटेगा, क्योंकि सक्रिय धारा के मामले में चुंबकन धारा अधिक हो गई तो पावर फैक्टर कम होगा। सी ऑप्शन रहेगा, ए और बी दोनों। अगला हमारा सवाल है कि दो धातुओं में जंक्शन पर तापांतर के कारण ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है और इसी प्रभाव को सीबेक प्रभाव कहते हैं। तीन क्वेश्चन मैंने एक साथ करवाए थे, एक जैसे ऑप्शन दिए थे। अगला सवाल, आर्क हीटिंग तब उत्पन्न होती है जब विपरीत ध्रुवता के इलेक्ट्रोडों के बीच की एयर आयोनाइजेशन हो जाती है। आयनीकृत वायु जब पॉजिटिव और नेगेटिव कार्बन के इलेक्ट्रोड होते हैं, दोनों धनात्मक और ऋणात्मक, दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच में जब वायु का आयोनाइजेशन प्रारंभ होता है तो उनके बीच में आर्क स्थापित होता है। हॉर्न गैप भी इसी सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला सवाल है कि आरएल सीरीज सर्किट में प्रतिरोध तीन ओम, इंडक्टिव रिएक्टेंस चार ओम, 240 वोल्ट 50 हर्ट्ज का सप्लाई है। बताइए निम्न में से कौन सी गणना सही नहीं है। देखो इंपिडेंस पाँच ओम आएगा, सही है। कैसे? R square plus XL square का अंडरूट करना था, राइट। तीन की स्क्वायर नौ, चार की स्क्वायर सोलह, सोलह और नौ को जोड़ा तो पच्चीस, पच्चीस का अंडरूट निकालेंगे तो पाँच ओम आएगा, ये तो सही था। सेकंड कह रहा है current 48 ampere, I think current भी सही आएगा क्योंकि आई बराबर वी बटे जेड होगा, राइट। वोल्टेज का मान 240 वोल्ट, जेड का मान आया था पाँच, तो 48 एम्पियर करंट आएगा, ये भी अपना बिल्कुल सही हो गया। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि पावर फैक्टर का मान पॉइंट दो होगा, ये गलत हो गया क्योंकि सीरीज सर्किट में पावर फैक्टर आर बटे जेड होता है, राइट। आर का मान है तीन, इंपिडेंस का मान है पाँच ओम, पावर फैक्टर 0.6 आएगा, ये गलत हो गया। और एक्टिव पावर की बात की जाए तो वो होती है वी आई कोस फाई, सक्रिय शक्ति है ना V I cos phi, voltage 240, current 48, power factor 0.6 करके देखना लगभग 6.9 किलोवाट ही आएगा। तो सी ऑप्शन गलत हो गया इसके लिए, ठीक है। एक ही क्वेश्चन में चार क्वेश्चन हो गए दोस्तों आपके। अगला सवाल, जब परिपथ शुद्ध हो तो निम्न में से किस में एक्टिव पावर कंजप्शन होगा? केवल रजिस्टर में होगा, इंडक्टर और कैपेसिटर की शक्ति जीरो होगी, ठीक है। क्यों होगी? क्योंकि फेज अंतर 90 डिग्री होने के कारण पावर फैक्टर जीरो होता है, और पावर फैक्टर जीरो होगा तो फिर सक्रिय शक्ति वी आई कोस फाई जो है वो भी जीरो ही होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, स्टार्टिंग के समय किस उपकरण को एक हाई वोल्टेज की आवश्यकता होगी? देखिए स्विच गियर जो होता है ना, ये तो एक तरह से पैनल और मॉड्यूल प्रोवाइड करवाता है, और इस पैनल या मॉड्यूल में उस पर्टिकुलर इक्विपमेंट के switch, fuse, overload relay, contactor, control circuit होता है, तो इसको कोई वोल्टेज की आवश्यकता नहीं। अंडर वोल्टेज रिले जो होती है ये तो पहले से ही है कि जब वोल्टेज निर्धारित मान से कम आएगा तो ऑपरेट होगी। लाइटनिंग अरेस्टर जो होता है ना, तड़ित चालक, ये तभी उत्पन्न होता है जब लाइटनिंग सर्ज होता है। सर्ज प्रभाव यानी वोल्टेज के मान में अचानक वृद्धि होती है तब ये प्रचालित होता है। अगला सवाल है कि ईएमएफ समीकरण V बराबर hundred sine eighty pi T में निम्न में से कौन सा इसके बारे में गलत है, यानी इसमें भी हम चार क्वेश्चन सीखेंगे। देखो भाई ध्यान रखना, साइन के पास लिखी हुई वैल्यू हमेशा मैक्सिमम मान होता है, मतलब ये 100 वोल्ट जो है ना ये पीक वैल्यू है, तो फिर पहला क्वेश्चन ही गलत हो गया ना। आरएमएस मान 100 वोल्ट नहीं हो सकता, आरएमएस मान तो 70.7 वोल्ट आएगा, तो ए ऑप्शन ही गलत हो गया। चलो फिर भी अपन और कैलकुलेट करते हैं। देखो फ्रीक्वेंसी 40 हर्ट्ज, ये जो टी के पास मान लिखा होता है ना ये होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी का ओमेगा, जो टू पाई एफ के बराबर होती है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी 80 पाई है तो इसमें टू पाई का भाग दीजिए, उत्तर कितना आएगा 40 हर्ट्ज, ये भी सही हो गया। जब फ्रीक्वेंसी 40 हर्ट्ज है तो समय अंतराल देख लीजिए, टाइम बराबर एक बटा फ्रीक्वेंसी होता है, यानी एक बटा चालीस करके देखना जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच आएगा, सेकेंड में होगा, मिली सेकेंड में कन्वर्ट करोगे तो 25 मिली सेकेंड ही आएगा। फिर peak to peak value, sine के पास लिखा मान मैक्सिमम है तो पीक का दोगुना पीक टू पीक होता है, ये 200 वोल्ट हो गया, मतलब फर्स्ट क्वेश्चन ही गलत हो गया। आरएमएस मान 100 वोल्ट नहीं है, आरएमएस मान इसका 70.7 वोल्ट आएगा। अगला हमारा सवाल है कि पीसीबी तैयार करते समय एक कॉपर की परत युक्त बोर्ड पर सर्किट पैटर्न एक प्रक्रिया के द्वारा बनाया जाता है, इसे क्या कहा जाता है? देखो दोस्तों पीसीबी जो होता है ना, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, उसमें क्या होता है कि बोर्ड होता है और वो पहले से प्रिंट होता है, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब क्या होता है कि जहां हमें उस सर्किट के साथ घटकों को जोड़ना है ना, उसके अतिरिक्त जहां कहीं भी वो सेमीकंडक्टर मटेरियल लगा हुआ होता है उसको हटाने की प्रक्रिया होती है और उसको बोलते हैं एचिंग प्रक्रिया।
इसके लिए क्यूपर क्लोराइड इस तरह के अमोनिया, ये कई केमिकल यूज करते हैं। और क्या करते हैं, उस सर्किट के पास-पास की जितनी भी सतह पर जो मटेरियल चिपका हुआ है उसको हटाया जाता है, सिर्फ वो मटेरियल रखा जाता है जिसकी रिक्वायरमेंट होती है, जिसकी ज़रूरत है, जो सर्किट में जुड़ा जाना चाहिए। इसलिए आसपास की ये सतह को साफ करने की प्रक्रिया एचिंग बोलते हैं और इसके लिए केमिकल यूज किए जाते हैं। अगला हमारा सवाल, हिस्टेरिसिस मोटर का रोटर किस धातु का बना होता है? देखिए भाई, ये होता है कठोर क्रोमियम स्टील का, क्योंकि हमें उच्च धारण क्षमता की आवश्यकता होती है, हाई रिटेंटिविटी इसमें होनी चाहिए, क्योंकि ये मोटर हिस्टेरिसिस आने के सिद्धांत पर ही आधारित होती है और इसके रोटर में कोई स्लॉट वगैरह नहीं होते हैं और नॉइसलेस ऑपरेशन इसका होता है। अगला सवाल, आर्क वेल्डिंग की वोल्टेज करंट विशेषता कैसी होनी चाहिए? ये ड्रूपिंग विशेषता कहलाती है भाई। ड्रूपिंग विशेषता का मतलब क्या है कि जब करंट की वैल्यू जीरो हो तब तो वोल्टेज मैक्सिमम हो। तो ये करंट लोड पे डिपेंड करती है ना, तो यहाँ आप लोड भी ले सकते हो, एक ही बात है। यानी जैसे ही आर्क वेल्डिंग में लोड बढ़ता है ना तो वोल्टेज यूँ घटना चाहिए, मतलब अंदर की तरफ आना चाहिए, इतना गिर जाना चाहिए। और ये हम सब जानते हैं कि लगभग आधे यानी 50% तक वोल्टेज के मान में गिरावट आती है आर्क वेल्डिंग में। सामान्यतः डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर का यूज करते हैं। वोल्टेज करंट विशेषता जो होती है वो ड्रूपिंग विशेषता के नाम से जानी जाती है। बी ऑप्शन की ओर हमें जाना होगा। बस दोस्तों ये थे आज के 25 क्वेश्चन। यदि क्वेश्चन पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, चैनल सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए प्लीज़, और अपने फ्रेंड्स को भी आगे शेयर जरूर करें, उनसे भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करवाइए। बहुत धन्यवाद सभी को।